हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे फ्लिपकार्ट के BBD सेल के बारे में। फ्लिपकार्ट का BBD सेल जो लोग प्लस मेंबर है उनके लिए आज से, और जो लोग प्लस मेंबर नहीं है उनके लिए कल से है, यानी 8 अक्टूबर से। तो आज हम लोग देखेंगे अंडर थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में आप कौन सा स्मार्टफोन ले सकते हैं। और हम लोग इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ तीन स्मार्टफोन्स देखेंगे, और ये तीनों ही डील्स जो है ना वैल्यू फॉर मनी डील्स है। और ये ऐसी डील है कि अभी ले लो, नहीं तो भाई ऐसी डील वापस से नहीं मिलेगी। और इन तीनों फ़ोन में से आप कोई भी एक स्मार्टफोन ले सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। तो चलिए अब सबसे पहला डील देख लेते हैं। सबसे पहली डील मोटो की तरफ से है। Moto Edge 40 ये फ़ोन लॉन्च हुआ था ट्वेंटी नाइन ट्रिपल नाइन में, लेकिन अभी ये फ़ोन आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा। मोस्ट ऑफ द टाइम ये फ़ोन आउट ऑफ स्टॉक रहता है, लेकिन अभी मिल रहा है तो भाई जल्दी से उठा लो, क्योंकि कभी भी ये डील खत्म हो सकती है। सबसे अच्छी बात है कि इसमें आपको मिलता है curve POLED display. Curve display इस प्राइस पॉइंट पे मिलना बहुत ही अच्छी बात है। पीओएलईडी है तो बेजल्स कम है, तो कंटेंट कंजम्पशन करने में बहुत ही अच्छा रहेगा। इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है, और ये टेन बिट का पैनल, मतलब ये जो डिस्प्ले है ना, आप इससे वन बिलियन कलर्स तक देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं इसके कैमरा की। इसमें आपको मिलता है फिफ्टी मेगापिक्सल का main camera with O I S. अब देखो, एक कैमरा जो है ना अच्छी फोटोज़ ले लेता है, लेकिन इस कैमरे को थोड़ा सा नीले और हरे रंग से कुछ ज़्यादा ही प्यार है, तो उसको कुछ ज़्यादा ही बूस्टेड दिखाता है। बाकी अच्छी फोटोज़ ये ले लेता है। ओ I S है तो स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड होता है, और इससे आप मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे फोर के थर्टी एफ पी एस पे। इसमें आपको थर्टीन मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है, उससे भी आप अच्छी फोटोज़ ले पाओगे। फ्रंट में आपको थर्टी टू मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, उससे भी अच्छी फोटोज़ आएंगी। लेकिन वही बात है, हरे और नीले रंग से प्यार, बाकी वो भी अच्छी फोटोज़ लेता है और उससे आप मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे फोर के थर्टी एफ पी एस पे। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात करें तो भाई क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉयड है, नो एड्स, नो ब्लोटवेयर्स, कुछ भी नहीं है। और दो साल का आपको एंड्रॉयड अपडेट मिलेगा, एंड्रॉयड थर्टीन के साथ आता है, मतलब एंड्रॉयड फिफ्टीन तक आप इसको निश्चिंत होकर यूज़ कर सकते हो। लेकिन एक टेंशन वाली बात है, मोटो है ना अपने अपडेट्स को बहुत ही लेट पुश करता है, बस वही है, बाकी सब कुछ ठीक है। सॉरी, इसके परफॉर्मेंस के बारे में बताना मैं भूल गया। इसमें आपको मिलता है मीडियाटेक डायमेंसिटी एटी ट्वेंटी। ये एक डिसेंट प्रोसेसर आपके डेली के टास्क आराम से परफॉर्म कर देगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको गेम भी कभी-कभी खेलना है, बहुत लंबी गेमिंग नहीं करनी है, तो आप वो भी खेल सकते हो लोअर सेटिंग्स पे, मीडियम सेटिंग्स पे भी खेल सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं है। तो ओवरऑल ये फ़ोन मैं कंक्लूड करूँ किसके लिए है, तो जो लोग एक बैलेंस स्मार्टफोन चाहते हैं, क्लीन यूआई चाहते हैं और कभी-कभी गेम खेलते हैं और एक ठीक-ठाक कैमरा चाहिए उनको, वो इसके साथ एकदम आंख बंद करके जा सकते हैं। चलिए अब हम लोग अपनी अगली डील देख लेते हैं। अगली डील जो है गेमर्स के लिए है। गेमर्स के लिए फ़ोन में क्या दो चीज़ें अच्छी होनी चाहिए, एक तो डिस्प्ले, दूसरा प्रोसेसर। तो ये फ़ोन है आपका Realme GT 2 Pro की तरफ से। इसमें आपको बेस्ट डिस्प्ले, बेस्ट प्रोसेसर मिलेगा इस प्राइस सेगमेंट में। तो सबसे पहले इसके प्रोसेसर की बात कर लेते हैं। इसमें आपको मिलता है Snapdragon eight gen one. Snapdragon eight gen one का जो अंतुतु स्कोर है वन मिलियन के ऊपर आता है। तो इन शॉर्ट आप कोई भी गेम खेलो, मैक्स सेटिंग पे खेलो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और जो लोग कहते हैं ना कि भाई जो स्नैपड्रैगन एट जेन वन है वो थ्रॉटल कर जाता है, वो इस फ़ोन में नहीं करेगा, क्योंकि इसमें आपको मिलता है वेपर कूलिंग चैम्बर, जो कि इस फ़ोन को थ्रॉटल करने नहीं देगा।
तो आप गेमिंग के लंबे सेशंस ले सकते हो, लेकिन हाँ जब आप लगातार गेम खेलोगे पैंतालीस पचास मिनट तक तो हो सकता है फ़ोन थोड़ा वार्म हो जाए, जो कि नॉर्मल बात है, उसको आप इग्नोर कर सकते हो। अब डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। इसमें आपको एक टू के डिस्प्ले मिलता है जिसका रिफ्रेश रेट वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ है और इसमें आपको L T P O two point O panel मिलता है। L T P O two point O का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जो इसका रिफ्रेश रेट है वन हर्ट्ज से वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक चेंज कर हो जाएगा, जो कि सिर्फ और सिर्फ प्रीमियम स्मार्टफोन में मिलता है और आपका बहुत ज़्यादा बैटरी बचाएगा। अब बात कर लेते हैं इसके कैमरा की। इसमें आपको मिलता है फिफ्टी पिक्सल का main camera with O I S, जिससे फोटोज़ अच्छी आते हैं, लेकिन भाई रियलमी का अपना टच रहेगा तो फोटोज़ पंची रहेंगी। और हाँ, ओ I S है तो स्टेबल वीडियोज़ रिकॉर्ड हो पाएगा। इसमें आप मैक्स वीडियो शूट कर पाओ एट के twenty four F P S पे और फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे भी रिकॉर्ड करोगे, उस टाइम पे स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट रहेगा, बहुत ज़्यादा स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड होगी। अल्ट्रा वाइड कैमरा भी फिफ्टी पिक्सल का क्या है, उससे भी आप अच्छी फोटोज़ ले पाओगे। दो मेगा पिक्सल का इसमें माइक्रोस्कोपिक कैमरा है, मैक्रो नहीं माइक्रोस्कोपिक कैमरा, मतलब आप भाई किसी भी ऑब्जेक्ट के बहुत ज़्यादा क्लोज जा करके फोटो लोगे, बहुत ही अच्छी फोटोज़ आएंगी। फ्रंट में आपको मिल जाता है सिक्सटीन मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा, उससे भी अच्छी फोटोज़ आती हैं, लेकिन हाँ उससे आप मैक्स वीडियो सिर्फ और सिर्फ ten eighty P thirty F P S पे शूट कर पाओगे। तो भाई ये फ़ोन व्लॉगर्स के लिए तो नहीं है। तो आइए अब हम लोग अपनी अगली डील देख लेते हैं। अगली डील उन लोग के लिए है जिनको सिर्फ और सिर्फ सैमसंग का स्मार्टफोन लेना और कैमरा टॉप प्रायोरिटी है, वो लोग ले सकते हैं Samsung S twenty one F E five G Snapdragon triple eight के साथ। अभी ये फ़ोन दो महीने पहले लॉन्च हुआ तो उस टाइम पे ये फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड मिलता था, लेकिन अभी ये फ़ोन इस सेल में आपको ट्वेंटी नाइन ट्रिपल नाइन पे मिल जाएगा। सही सुना आपने। तो आइए देखते हैं इस फ़ोन में आपको क्या क्या मिलता है। सबसे पहले इसके डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। इसमें आपको मिलता है सैमसंग का सुपर एमोलेड डिस्प्ले जिसके रिफ्रेश रेट है वन ट्वेंटी हर्ट्ज। अब भाई देखो सैमसंग का सुपर एमोलेड डिस्प्ले है ना, तो भाई कंटेंट कंजम्पशन का मजा नेक्स्ट लेवल रहेगा, शार्पनेस एकदम सही रहेगा, कलर्स एकदम सही दिखाएगा, डीप ब्लैक देखने को मिलेगा। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी है और जो इसका पंच होल है छोटा है, तो जब आप कंटेंट कंज्यूम करोगे तो उस टाइम पे वो जो पंच होल होता है ना वो आपको अनोइंग नहीं लगेगा। अब बात कर लेते हैं इसके कैमरा की। इसमें आपको फंक्शनल कैमरा सेटअप मिलता है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको मिलता है ट्वेल्व मेगा पिक्सल का मेन कैमरा, ट्वेल्व मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड और एट मेगा पिक्सल का टेलीफोटो लेंस। मेगा पिक्सल पे मत जाओ, बस इतना जानो फोटोज़ बहुत ही अच्छी आएंगी, ट्रू कलर इसमें आपको देखने को मिलेगा और जब आप वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो वो भी एकदम स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड होगी। और वीडियो रिकॉर्ड करते टाइम आप इसके तीनों लेंस के बीच में स्विच कर पाओगे और आप इससे मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे। फ्रंट कैमरा आपको थर्टी टू मेगा पिक्सल का मिलता है, उससे भी आप अच्छी फोटोज़ ले पाओगे, वो भी आपका ट्रू कलर दिखाएगा, ट्रू डायनामिक रेंज भी अच्छा दिखाता है और इससे भी आप मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे। अब बात कर लेते हैं इसके सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की। सैमसंग का फ़ोन है तो भाई वन you आई रहेगा, कोई भी कचड़ा नहीं मिलेगा, कोई ऐड देखने को नहीं मिलेगा। और जो आपका सैमसंग का फ्लैगशिप फीचर होता है ना, जैसे नॉक सिक्योरिटी हुआ, सैमसंग डेक्स हुआ, वो सब भी आपको इसमें मिलेगा, तो वो भी एक अच्छी बात है। और सैमसंग का फ़ोन है तो एटलीस्ट आपको तीन साल का तो एंड्रॉयड मेजर अपडेट मिलेगा और प्लस वन आप मान के चलिए सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेगा।
अब बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर की। इसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट, जो आपके डेली के टास्क एकदम प्यार से परफॉर्म कर देगा। गेम खेलना चाहोगे तो आप हायर सेटिंग पे खेल पाओगे, लेकिन भाई स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का नेचर ही यही है कि वो हीट करे, तो मैं ये हैवी गेमिंग के लिए तो नहीं रिकमेंड करूँगा। बाकी अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हो, कैमरा आपकी टॉप प्रायोरिटी है, सैमसंग का फ़ोन लेना है तो आप इसको बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। और मैंने भी यही फ़ोन लिया है क्योंकि भाई इसका कैमरा बहुत ही अच्छा था, मेरे लिए कैमरा प्रायोरिटी थी, तो मैंने भी यही ऑर्डर किया इस सेल में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और अगर वीडियो में कुछ बुरा लगा हो या फिर मैंने कुछ कवर नहीं किया है तो वो कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।